नमस्कार, मैं Rajan Ojha, INDIANcitizentv में आप सभी का स्वागत करता हूँ। भारतीय क्रिकेट के हिटमैन कहे जाने वाले रोहित शर्मा के कोच आज मीरा रोड के क्रिकेट एकेडमी में पहुँचे और वहाँ क्रिकेट सीख रहे बच्चों के साथ कुछ वक्त बिताया। क्रिकेट के द्रोणाचार्य जिसने रोहित शर्मा और शार्दुल ठाकुर जैसे खिलाड़ियों को तराशा है, उन्होंने अभिभावकों से अपील की कि वह बच्चों को अपना स्वाभाविक खेल खेलने दे, उन पर अपनी इच्छाएँ न थोपे। कोच ने इस अवसर पर एकेडमी की जर्सी भी लॉन्च की और एकेडमी तथा बच्चों को उनके उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएँ दी।
भारतीय क्रिकेट में अपनी दमदार और विश्वसनीय कोचिंग का लोहा मनवा चुके रोहित शर्मा, शार्दुल ठाकुर जैसे दर्जनों खिलाड़ियों को तराश चुके क्रिकेट कोच दिनेश लाड आज मीरा-भाइंदर क्रिकेट एकेडमी पहुँचे। लाड ने क्रिकेट सीख रहे बच्चे और उनके माता-पिता से लंबी बातचीत की और क्रिकेट के कुछ गुरु मंत्र दिए। क्रिकेट कोच ने एकेडमी की एक टीम को गुजरात दौरे की शुभकामनाएँ देते हुए नई जर्सी भी लॉन्च की।
क्रिकेट ये बॉर्न क्रिकेट है। कोई क्रिकेटर जैसे कि लोग बोलते हैं कि रोहित शर्मा को मैंने बनाया, मेरे बेटे को मैंने बनाया, शार्दुल को मैंने बनाया, इसको बनाया, लेकिन मैं नहीं ये बोलूँगा मैंने किसी को बनाया, बट हाँ एक कोच अच्छा होना चाहिए जो हालाँकि बच्चे का टैलेंट सरा सहारे, क्योंकि अगर बच्चे में टैलेंट अगर होगा तो उसको जितना मैक्सिमम टाइम देना उसका टाइम देना ज़रूरी है। क्योंकि आपने देखा होगा कि भारत देश में सभी, यानी भारत देश में कहते हैं कि क्रिकेट एक सबकी जान है। क्रिकेटर बन गया तो बहुत अच्छा फेम मिलता है, पैसे मिलते हैं, तो हर पेरेंट ये चाहता है कि मेरा बच्चा क्रिकेटर बने, मेरा बच्चा आईपीएल खेले। लेकिन मैं ये चाहूँगा कि बच्चे के अंदर टैलेंट है, टैलेंट तो दिखाई देता है, लेकिन वो कोच भी अच्छा होना चाहिए। जी, आजकल क्या हो गया कि आजकल कोचेस बहुत हो गए, क्योंकि आजकल हर पेरेंट चाहता है कि मेरा बच्चा क्रिकेट, जैसे मैंने बताया कि आईपीएल खेलना चाहता है, क्योंकि आईपीएल में बहुत पैसे है। उसमें गलत पेरेंट की बात नहीं, क्योंकि पेरेंट चाहता है कि मेरा बच्चा आगे जाके बहुत अच्छा पैसा कमाए, कि हर पेरेंट चाहता है, किसी भी क्षेत्र में आप जाओ, अगर डॉक्टर बनता है, एमबीबीएस बनता है, या अपने इंजीनियर बनता है, एमबीए बनता है, तो पैसे कैसे बच्चा लाएगा वही सोचते रहे। पेरेंट की सोच अच्छी है, बट वो बच्चे के अंदर उतनी टैलेंट भी होनी ज़रूरी है। अगर टैलेंट हो तो मैंने जैसे बताया कि टैलेंट हो तो क्रिकेट के लिए बढ़ावा देना चाहिए बच्चों को, अगर टैलेंट नहीं तो टाइम पास के लिए क्रिकेट नहीं खेलना चाहिए, मुझे ऐसे लग रहा है। क्योंकि क्रिकेटर किस कोई बनाता नहीं, क्रिकेटर खुद बनता है, अच्छा कोच उसे कुछ थोड़ी बहुत गाइड करता है, लेकिन वो टैलेंट होने के बाद ही वो क्रिकेटर बन पाता है। मतलब।
मीरा-भाइंदर क्रिकेट एकेडमी के प्रमुख कोच दीपक ठाकुर के अनुसार उनकी कोशिश है कि इस शहर के बच्चों को भी अच्छी कोचिंग मिले, जिससे हमारे बच्चे भी क्रिकेट में अच्छा करें। दीपक ठाकुर के अनुसार अगर शहर के बच्चों को सस्ती और अच्छी क्रिकेट कोचिंग मिले तो उन्हें विश्वास है कि आने वाले समय में इस शहर के कई बच्चे आईपीएल में नजर आ सकते हैं। एकेडमी नेट प्रैक्टिस के साथ-साथ बच्चों को छोटे-छोटे क्रिकेट टूर पर भी ले जाती है।
मीरा-भाइंदर क्रिकेट एकेडमी में हम लोग सुबह सात से नौ एक सेशन चलता है, जिसमें हम लोगों ने शुरुआत में फिटनेस ट्रेनिंग रखी है, स्ट्रेंथ एंड डेवलपमेंट के बारे में थोड़ा हम लोग जोर दे रहे हैं बच्चों के मस्कुलर स्ट्रेंथ पर, और साथ साथ में उसके बाद फिर फील्डिंग प्रैक्टिस होती है, कैचेस लिए जाते हैं और उसके बाद हम लोग हमारे नेट्स में बॉलिंग और बैटिंग की ड्रिल्स भी कराई जाती है। तो बाकायदा एक फुल पैकेज यहाँ पर बच्चों को फुल फ्लेज दिया जा रहा है। इवनिंग में फोर टू सिक्स का सेशन है, जहाँ पर छोटे ज़्यादातर छोटे बच्चे आते हैं और मॉर्निंग में थोड़े सीनियर्स लोग भी आते हैं और इस तरह से एक पूरी तरह से हम लोग कोशिश कर रहे हैं अच्छे से अच्छी कोचिंग प्रोवाइड करने की। आज हम लोगों ने मीरा-भाइंदर क्रिकेट एकेडमी ने आज पहली बार एक कार्यक्रम रखा है यहाँ पर, जिसमें हम लोग अपने एकेडमी के ही होनहार बच्चों को, अंडर सिक्सटीन के बच्चों को नवसारी गुजरात में एक संजय फार्म नाम की जगह है, जहाँ पर हम देखते हैं मुनाफ पटेल, इरफान पठान, यूसुफ पठान, पार्थिव पटेल जैसे बड़े-बड़े दिग्गज खिलाड़ी वहाँ पर खेल चुके हैं। तो वहाँ पर हम लोग इस बार बच्चों को अंडर सिक्सटीन की क्रिकेट टीम को लेकर जा रहे हैं खेलने के लिए। तो एक बहुत ही अच्छा अनुभव होगा बच्चों के लिए, जहाँ पर बच्चे बहुत कुछ सीख सकेंगे। स्टेडियम है और सभी तरह की इंटरनेशनल फैसिलिटीज़ वहाँ पर हैं और अंतर्राष्ट्रीय रूल के मुताबिक ही सभी मैचेस खेले जाने हैं।
मीरा भाईंदर क्रिकेट एकेडमी शहर की जानी मानी स्वयंसेवी संगठन जलधारा के खेल विंग का हिस्सा है। जलधारा शहर में जल बचाव के साथ साथ खेलों को प्रोत्साहन देने के लिए भी आगे आई है। जलधारा के सचिव सुशील मिश्र के अनुसार वह शहर भर के गरीब बच्चों से अपील करते हैं कि अगर उनमें क्रिकेट को लेकर जोश और जज्बा है तो वह एकेडमी से संपर्क करें। एकेडमी मुफ्त में उनके सपनों को उड़ान और आकाश देने की कोशिश करेगी।
सबसे पहले तो हम मीरा भाईंदर महानगर पालिका का आभार व्यक्त करते हैं, धन्यवाद देते हैं कि उन्होंने हमको ये ग्राउंड दिया। ये ग्राउंड पे बच्चों को खेलने की जिस तरीके के अच्छे कोच लाए गए, ट्रेनर लाए गए वो हैं। दूसरा एक हमारा जो सबसे प्रोग्राम है, जो बड़ा प्रोग्राम है, जिसको हम जलधारा पूरे मीरा भाईंदर में एक कैंपेन शुरू करने जा रही है, जो गरीब बच्चों में प्रतिभा खोजने का होगा। चाहे वो झोपड़पट्टी के बच्चे हों, उसके हों, जो बच्चे जाएँगे उनको हम प्रतिभा खोजने का, उनमें जो प्रतिभावान बच्चे रहेंगे, होनहार बच्चे होंगे, उनको जलधारा फ्री कोचिंग देगी, उनका कोई वो नहीं रहेगा। और उसमें भी कुछ ज़्यादा गरीब बच्चे हैं, बहुत गरीब बच्चे हैं, लेकिन होनहार हैं, तो जलधारा अपनी तरफ से उनको किट भी प्रोवाइड कराएगी, उनको टी शर्ट भी प्रोवाइड करेगी, उनका जितना भी खर्च है वो जलधारा करेगी। एक बार फिर से हम मीरा भाईंदर महानगर पालिका का आभार व्यक्त करते हैं कि उन्होंने हमको ये एक ग्राउंड प्रोवाइड कराया, एक हमको उसमें नेट के लिए दिया जिसमें हम कोचिंग के लिए बच्चों कर सकते हैं, ट्रेन कर सकते हैं। हमारा मकसद है कि अगले एक दो साल में हम अपने शहर से एक दो बच्चों को नेशनल लेवल पे लेके जाएं, यही हमारी हमारा मिशन है, यही हमारी इच्छा है और जलधारा का ये एक सब सपना है कि हम अपने शहर के बच्चों को नेशनल लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे लेके जाएं।
एकेडमी को मीरा भाईंदर महानगर पालिका द्वारा पिच के लिए भूमि उपलब्ध कराई गई है, जिसके कारण यहाँ गरीबी रेखा के नीचे के बच्चों के लिए कोचिंग पूरी तरह मुफ्त है। भारतीय क्रिकेट जगत के दिग्गज कोच को अपने बीच पाकर जहां बच्चे बेहद खुश थे, वहीं अभिभावक भी कोच को अपने बीच पाकर बेहद गदगद थे। बच्चों और अभिभावकों के प्यार और सम्मान से खुश कोच ने भविष्य में एकेडमी को हर मदद देने का भरोसा दिलाया। इम्तियाज खान के साथ निशा ठाकुर की रिपोर्ट।